तो आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि ये जो morning का ट्रेड का कंफर्मेशन निकाला गया था, ये क्यों निकाला गया था, मार्केट ऊपर गया। Then उसके बाद दोबारा जब मार्केट इस एरिया को ब्रेक किया तो स्कैल्पिंग ट्रेड के लिए क्यों यहाँ पर हमने प्लान किया, और उसके बाद फिर हम लोग NIFTY में कैसे morning में इस ब्रेकआउट पे कंफर्मेशन निकाला गया था, यहाँ से यहाँ तक मार्केट अपना 600 तक मार्केट गया था, राइट। 480 से मार्केट क्या हुआ, 600 तक गया था, तो अच्छा खासा मार्केट बन गया। तो तीन ट्रेड सेटअप के बारे में आज मैं आपको रिवील करने वाला हूँ, क्योंकि आज मार्केट में रिवर्सल ट्रेड हुआ है, राइट। तो रिवर्सल ट्रेड में आपको क्या डेटा ध्यान रखनी चाहिए, एंड तक देखिएगा, डिटेल में आपको एक्सप्लेन करने वाला दोस्तों, राइट। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं NIFTY से। ये NIFTY का चार्ट है, नौ बज के फिफ्टी टू मिनट हमने यहाँ पर अपडेट किया, आप देख सकते हो ये NIFTY का चार्ट है, ओके। एंड सेम टाइम हमने मिड कैप का भी अपडेट किया था, जो मैं आपको भी बता रहा था, ओके। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। जिन लोगों ने टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया तो आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ओके। तो सबसे पहले बात करते हैं NIFTY के बारे में। NIFTY में देखो जो मार्केट का जो सपोर्ट लेवल क्रिएट किया था चौबीस हज़ार चार सौ का, देखो एंट्री हमको यहाँ पर करनी चाहिए था, लेकिन जब मार्केट मूवमेंट कर गया तो ये रेजिस्टेंस एरिया था। अब रेजिस्टेंस लेवल के पास कौन सी स्ट्राइक प्राइस है ये आपको ध्यान रखना है। चौबीस हज़ार जो था, चौबीस हज़ार पाँच सौ का ये है अपना स्ट्राइक प्राइस है। अब देखो कोई भी चीज़ अगर आपका सपोर्ट होता है तो दूसरी साइड आपका क्या होना चाहिए, वीक होना चाहिए। यानी आपका रिटेल ट्रेडर को आपको पता करना है कि मैक्सिमम जो ट्रेड कर रहे हैं वो किस डायरेक्शन में कर रहे हैं, ओके। मैक्सिमम जो ट्रेड कर रहे हैं किस डायरेक्शन। यहाँ पर आप देखोगे चौबीस हज़ार चार सौ का सपोर्ट लेवल था, राइट। चौबीस हज़ार चार सौ का सपोर्ट लेवल था, क्लियरली आप देख सकते हो open interest, change open interest and volume तीनों चीज़ें एक्टिव थी। चौबीस हज़ार पाँच सौ पे मार्केट में क्या हैवी Volume के साथ भी बड़ा प्लेयर यहाँ पर क्या हुआ, शिफ्ट होने की कोशिश किया, ठीक है, शिफ्ट होने की कोशिश किया। एंड जो रिटेल ट्रेडर थे वो मैक्सिमम जो ऑर्डर लगा रहे थे वो डाउन डायरेक्शन में ऑर्डर लगा रहे थे, जो कि इजीली जब Open Interest इंक्रीज हो रहा है Volume के साथ, तो कोई भी अगर रिटेल ट्रेडर अगर कोई ऑर्डर यहाँ पर सबसे बड़ा जहाँ पर ऑर्डर होता है वहाँ पर अगर Open Interest आ गया तो हाई चांसेस होती है कि वो एरिया को मार्केट क्या होती है, ब्रेक कर जाती है, राइट। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपका मार्केट क्या हो, कोई भी बड़ा आपका जो इंट्राडे में यानी जो चेंज हुआ है अगर कोई सबसे ज़्यादा है, ठीक है, यहाँ पर चेंज हुआ क्या था, सबसे ज़्यादा था, वहीं पुट साइड में आप क्या देख रहे हो, आप पुट साइड में आप देख रहे हो कि आपका Open Interest जो इंक्रीज हो रहा है वो Volume के साथ हो रहा है, राइट। तो अगर वो Volume के साथ हो रहा है इसका मतलब क्या है, बड़े प्लेयर मार्केट को किसी भी टाइम मार्केट को ब्रेक कर देते हैं, है ना। किसी भी टाइम मार्केट क्या होता है ये ब्रेक करता है। और इस स्टेट को हमने किया भी था, तो यहाँ पर मैं उसका अपडेट भी आपको मिल जाएगा, ये आप देख सकते हो। एंड आप चौबीस हज़ार चार सौ पचास की ये कॉल थी, राइट। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप आके खुद देख सकते हो। तो रीज़न आपको यही था कि अगर मार्केट में देखो, अगर मार्केट में फॉर एग्जांपल अगर मार्केट इस तरह से ओपनिंग प्राइस का हाई पेपर मार्केट ब्रेक कर रहा है और अगर कोई काउंटर ट्रेडर रिटेल ट्रेडर कर रहा है, कहीं आपका अपोजिट साइड में आपका क्या हुआ, यहाँ पर आपका Open Interest आ गया और Volume के साथ अगर मार्केट शिफ्टिंग होना स्टार्ट हो गया, तो ऐसे में कोई भी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल होता है वो ब्रेक हो जाता है दोस्तों, ओके। बस सिंपल सा लॉजिक आपको ध्यान रखना है कि चेंज Open Interest अगर मैक्सिमम ऑर्डर Volume के साथ अगर यहाँ पर ओपन हो रही है तो ये सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए मार्केट में क्या होती है, ड्रॉप होती है, राइट। लेकिन एक्चुअली में अगर आपका सपोर्ट लेवल आपको, क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल नहीं है ना ऊपर, यहाँ पर कहीं पर भी आप देखोगे रेजिस्टेंस लेवल नहीं है किसी स्ट्राइक प्राइस पे, पूरा का पूरा एरिया खाली है।
यहाँ पर क्या है, आपका जो सपोर्ट लेवल है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, वो उठ के आ रहा है एटीएम स्ट्राइक प्राइस पर चौबीस हज़ार पाँच सौ पे, ठीक है। यहाँ का जो आपका सपोर्ट लेवल है वो कहाँ पर उठ के आ जा रहा है, यहाँ पर आ रहा है। तो ऐसे में क्या होगा, ये एरिया जो पूरी खाली है, जब कोई बड़ा प्लेयर का रजिस्ट्रेशन लेवल है ही नहीं है, तो ऐसे में क्या होगा, जो Open Interest जो जनरेट हो रहा है ना Volume के साथ, वो बहुत ही बेस्ट काम करता है ऐसे में, राइट। ऐसे में क्या होता है, बहुत बेस्ट काम करता है। बस आपको इसी कंडीशन का आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई खाली एरिया है और आपका एक साइड सपोर्ट है, सपोर्ट से स्ट्रॉन्ग अगर मार्केट शिफ्ट हो रहा है एटीएम स्ट्राइक प्राइस, तो वो मार्केट उसी डायरेक्शन में जाएगी जिस डायरेक्शन में वो शिफ्ट हो रहा है। तो ये है ये इस ट्रेड का लॉजिक, राइट। अभी हम बात करते हैं आपका मिड कैप का। मिड कैप का ट्रेड का, ये दोनों ट्रेड का, इसमें भी सेम ही कंडीशन है कि थोड़ी सी मैं आपको इसमें चेंजेस है जो मैं आपको समझाता हूँ कि इसमें चेंजेस क्या है मिड कैप में। अगर डेटा देखोगे तो थोड़े बहुत इसमें डिफरेंस है डेटा में, लेकिन पॉइंट ये है कि मार्केट जो है आपका कहाँ पर सपोर्ट से मार्केट क्या हुआ, शिफ्ट होना स्टार्ट हुआ। जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था वो पहले था 12,400, देन बाद में हो गया 12,500। अगर यही चीज़ अगर आप चार्ट पे देखते हो तो ये आप देखोगे मार्केट जो नियर आपका रिवर्स हुआ है, कहाँ से आप अगर यहाँ पर नोटिस करोगे, ये जो मार्केट आपका रिवर्स हुआ है नियर आपका 400 से रिवर्स हुआ है, ये आप देखो एग्जैक्टली, ओके। तो 400 ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया था, मार्केट क्या एग्जैक्टली क्या 500 पे चला गया। अब 500 पे क्या है, यहाँ का जो स्ट्रॉन्ग लेवल था वो कहाँ यहाँ पर आ गया है ना। अब यहाँ पर आके आप देखो सेम यही चीज़ वहाँ पर भी हुआ, यहाँ पर भी। अब यहाँ पर जो Volume में जनरेट हो रहा है विथ Open Interest, जो कि बड़े प्लेयर यहाँ पर पहले थे, अब वो वापस आ रहे हैं एटीएम पर ट्रेड करने के लिए। क्यों ट्रेड करने के लिए? क्योंकि यहाँ पर Change Open Interest जो है वो ज़्यादा है और ये Volume के साथ है। अब देखो ये जो Open Interest जनरेट हो रहा है ये मैटर नहीं करता है। जब एटीएम पे जब लोग आ जाते हैं, जब दोनों तरफ से एटीएम पे बड़े प्लेयर आ जाते हैं, तो सबसे पहले आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपका, यानी इसके नीचे आपको देखना है और इसके ऊपर देखो, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसके ऊपर और इसके नीचे जो सपोर्ट लेवल है या आपका रेजिस्टेंस लेवल किसके पास आपका सबसे बड़ा अमाउंट है, राइट। तो यहाँ पर आप देखोगे सेम वही कि यह खाली एरिया पूरी है, तो आपका जो सपोर्ट है, क्योंकि मार्केट क्या है पहले डाउन है देन ऐसे चल रही है, राइट। तो मार्केट में ऑर्डर क्या है यहाँ पर सपोर्ट से लग रहे हैं, ना कि वो रेजिस्टेंस लग रहे हैं, क्योंकि रेजिस्टेंस लेवल कोई भी ऑर्डर नहीं है ना यहाँ पर, ठीक है। तो सपोर्ट से मार्केट उठ के आ रही है, तो ऐसे में जो काउंट होगा वो बड़े प्लेयर का जो Open Interest होगा Volume के साथ जो काउंटर वो एक्चुअली में काम कर जाएगा, है ना। वो क्या होगा, वो एक्चुअली में काम कर जाएगा। इसलिए काम करेगा क्योंकि सेकंड थिंग अगर आप देखोगे जो Change Open Interest, सबसे ज़्यादा जो Change Open Interest यहाँ पर जनरेट हो रहा है, तो ये क्या कर रहे हैं, ये काउंटर ट्रेड कर रहे हैं, यानी मार्केट को नीचे ले जाने कर रहे हैं। और अक्सर जब इस तरह से लोग ट्राई करते हैं तो मार्केट क्या होती है, फेल हो जाती है, यानी रिटेल ट्रेडर का ही ऐसे में लॉस होता है। जो बड़े प्लेयर होते हैं ऐसे मार्केट पे क्या होती है, मूवमेंट कर जाती है। और ये ऑर्डर इसलिए कम है क्योंकि मार्केट क्या है, पहले डाउन आया देन अप गया है, तो ये पूरा एरिया में जो ऑर्डर लगा है वो सेलर का ज़्यादा होगा और बायर्स की कुछ क्वांटिटी होगी, क्योंकि यहाँ पर बड़े प्लेयर की पोजीशन की शिफ्टिंग चल रही है, राइट। तो इसी वजह से क्या हुआ कि मार्केट में क्या हुआ, ये ब्रेकआउट लेवल हुआ। तो जब भी फ्यूचर में आपको इस तरह से अगर आपको डेटा मिलता है तो आपको पॉइंट यही ध्यान रखना है कि आपका सपोर्ट लेवल आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। और जब एटीएम पर अगर कोई भी चीज़ें शिफ्ट हो रही है सपोर्ट वाली, अगर एटीएम पर शिफ्ट हो रहा है या रजिस्टेंस, अगर ये स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस ऊपर होता है तब यहाँ पर क्या होता है, ये अप डायरेक्शन में मार्केट नहीं जाती, फिर उस केस में दोनों तरफ से फाइटिंग होती, राइट। तो फिर ये ट्रेड रिस्की हो जाता है, यहाँ पर रेंज वगैरह हो जाता है और मार्केट फिर ऊपर जाती नहीं। जो ये रेंज करके ऊपर गया फिर इस केस में मार्केट ऊपर नहीं जाती दोस्तों, है ना। तो बस इस कंडीशन का आपको ध्यान रखना है कि आपको सबसे पहले आपको स्ट्रॉन्ग एरिया फाइंड करना और वो स्ट्रॉन्ग एरिया कहाँ पर शिफ्ट हो रहा है। अगर एटीएम पे शिफ्ट हो रहा है तो दूसरी साइड आप देखो कि यहाँ पर कोई भी बड़ा प्लेयर ना हो सामने, जैसे इसके, इसके पीछे क्या है, ये लोग हैं, तो इसके ऊपर जो होंगे यहाँ पर अगर नहीं है तो हमारे लिए ये काम कर जाएगा, राइट। अगर यहाँ पर कोई रजिस्टेंस लेवल होता तो ऐसे में ये जो ऑर्डर यहाँ पर ओपन, ओपन होते हैं फिर वो फेल हो जाते हैं क्योंकि चेंज Open Interest यहाँ पर ज़्यादा है इसी वजह से, ओके। तो ये रहा दूसरा सेटअप का कंफर्मेशन। एंड then तीसरा सेटअप, इसका भी हमने ट्रेड यहाँ पर अपडेट किया हुआ है, तो वो भी आप देख सकते हो, मिड कैप का ट्रेड है ये आपका देख सकते हो, राइट। आपका 12,525 की कॉल है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वो भी ज्वाइन करके आप देख सकते हो। यहाँ पर ये सिंपल सा सीन था कि मार्केट में क्या हुआ, आप देखो जब सपोर्ट लेवल पहले कहाँ था 12,000, आप ध्यान से देखना कि मार्केट कैसे चली है, 12,400 था, फिर आया वो कहाँ पर 12,000 आपका 500 पे आया, ठीक है। अभी यहाँ से जो मार्केट शिफ्ट हो रही थी वो हो रही थी 12,600 पे, यानी Volume शिफ्ट हो रहा था। अब देखो ये क्या है, ये एक रेंज एरिया है, राइट दोस्तों, ये क्या है, ये एक रेंज एरिया। मैं आपको बता चुका हूँ अक्सर कि किसी भी रेंज को तोड़ने के लिए आपको क्या ज़रूरत होती है, Volume की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे इस वाले आपके, इस वाले आपको डेटा कंफर्मेशन वाले चार्ट में, तो यहाँ पर आप देखोगे Volume क्या कंटिन्यूस क्या है, Volume इंक्रीज हो रहा है, कंटिन्यू Volume की क्या हो रहा है, शिफ्टिंग हो रही है। तो ऐसे में अगर Volume शिफ्टिंग हो रही है और ऑर्डर आपके पास है, ये रहा चेंज Open Interest 9800, यहाँ पर सिर्फ देखो 3000 है, राइट। Open Interest की बात करें तो यहाँ पर 15000 आप देख सकते हो, यहाँ पर 15100, तो यहाँ पर 15600 आप देख सकते हो, राइट। तो बड़े प्लेयर की भी पोजीशन क्या हो रही है, यहाँ पर ओपन हो रही है विथ चेंज Open Interest, यानी इसका मतलब ये जो Volume एक्चुअली में जो जनरेट हो रहा है ये करेक्ट लॉन्ग बिल्डअप ही क्रिएट हो रहा है, राइट। तो इस केस में मार्केट क्या होती है कि आपका बुलिश चली जाती है। बस सिंपल सा कंसर्न आपको ध्यान रखना है कि अगर आपका डेटा अगर Volume के बेस पर अगर मार्केट में आप ट्रेड कर रहे हो तो मेक श्योर आप ध्यान रखना है कि मार्केट क्या होनी चाहिए, वो रेंज होनी चाहिए दोस्तों, राइट। अगर वो रेंज होगी तभी जाके वो रेंज ब्रेक पे आपको बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज बेनिफिट नहीं मिलेगा, क्योंकि प्रीमियम जो होता है स्पाइक बहुत अच्छा होता है ऐसे में, ठीक है। स्पाइक आपका ऐसा अगर दस रुपये का प्रीमियम है, एक भी कैंडल बना तो ये बीस रुपया हो जाएगा खटक से, तुरंत खटक से बीस रुपया हो जाएगा, क्योंकि Volume की वजह से क्या होता है, प्रीमियम बहुत ज़्यादा जंप करता है, ओके। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको क्या ध्यान रखना है कि आपका जब रेंज हो तभी Volume का आप यूज़ करो, और आपका ध्यान रखना है कि ये जो Open Interest होना चाहिए ये फ्लैट होना चाहिए। ऑलरेडी हमने 25 से 26 वीडियो बनाया है, ये चीज़ें मैं कवर कर चुका हूँ कि Open Interest अगर फ्लैट होता है और Volume अगर ज-, अगर आपका शिफ्ट हो रहा है, अगर Volume की वजह से आप ट्रेड करो तो वो रेंज ही ब्रेक होता है। अक्सर मार्केट रेंज को ही ब्रेक करता है जब भी आपका Volume के बेस पे मार्केट ब्रेक करती है। और आपका जो होता है आपका Open Interest होता है वो फ्लैट ही मिलेगा। अगर फ्लैट नहीं है, आप देखो पॉइंट याद रखना, अगर ये Open Interest अगर ज़्यादा होता है, ठीक है। अगर ये ज़्यादा सब कुछ आपका सेम है, लेकिन अगर यही Open Interest अगर ज़्यादा होता और यहाँ पर आपका कम होता, फिर इस केस में ये जो Volume है इसमें ट्रेड करना बहुत बड़ा रिस्की हो जाता, फिर हम ट्रेड नहीं कर सकते क्योंकि बड़े लोग की पोजीशन हमको चाहिए ही चाहिए Change Open Interest होने के बावजूद भी, क्योंकि Change Open Interest रेंज को ब्रेक करने में हेल्प नहीं करता, Open Interest का होना ज़रूरी है बड़े प्लेयर का, राइट, ठीक है। तो I hope आपको ये सारा एनालिसिस समझ में आ गया होगा दोस्तों। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जो भी डाउट है तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, आपको तुरंत आपको रिप्लाई में जरूर कोशिश करूंगा रिप्लाई देने का, ठीक है। बाकी टेलीग्राम को जरूर मत मिस कीजिएगा, Live market update पाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ज्वाइन कर। यहाँ पर देखो जो भी ट्रेड वगैरह मैं अपडेट करता हूँ, मेरा पूरा कोशिश रहता है हर एक ट्रेड को कि आपका high accuracy हो और उस पर डेटा का कन्फर्मेशन हो। जो डेटा का कन्फर्मेशन, जैसे स्टेट में डेटा का कन्फर्मेशन नहीं था, ठीक है, NIFTY में डेटा का कंफर्मेशन नहीं था जब दोबारा रिवर्स हुआ, तो मैंने क्यों नहीं था इसका रीज़न भी हमने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है, राइट, कि अभी जो पुट साइड में oi है वो कम है। अगर कम है देखो मैं पहले से यहाँ पर कुछ चीज़ें अपडेट करता हूँ तो आपको भी बात आपको देखते रहना चाहिए, राइट, कि आपको इंक्रीज होगा तो ही बुलिश होगा, नहीं इंक्रीज होगा तो नहीं बुलिश होगा, राइट। तो मैं कंडीशन भी यहाँ पर एक्सप्लेन करता रहता हूँ ताकि आप लोग को Live market में आप समझते रहो कि आप चीज़ें में एक्चुअली में चीज़ें कैसे काम करती है, ठीक है। तो thank you so much friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड बाय बाय।